आज हम बेहाई बुक का चेप्टर अ ट्रूली बीटिफिल माइड पढ़ने जा रहे हैं इस चेप्टर थोज़ दा लाइट उन दा लाइफ अबर्ट आइंस्टेन और इस नोबल वीनिंग वर्क इन फिजिक्स आज हम इसी ग्रेट साइंटिस्ट के बारे में इस चेप्टर में पढ़ेंगे बट इफ यू नॉट सब्सक्राइब माइड चैनल तो प्लीस सब्सक्राइब कर लिजी और बेल आइकन भी प्रेस कर लिजी and he had own original thoughts and ideas and he developed the special and general theory of relativity and he won the Nobel Prize for the Physics in 1921 चलिए let's start the chapter A Truly Beautiful Mind Albert Einstein का बर्थ 14th March 1879 को जर्मिनी के उल्म सिटी में हुआ था बीना किसी इंडिकेशन के कि उसकी किस्मत में कोई बड़ा आद्मी बनना लिखा था इसके अपोजेट जो उनकी मदर थी Albert Einstein को एक फ्रीक फ्रीक मिस एक अजीब और ड्रावनी चीज मानती थी क्योंकि उसकी मा को जो है लगता था कि Albert का जो सीर है वो जुरूरत से ज़्यादा बड़ा है At the age of the two and a half मतलब धाई साल की उमर होने पर Einstein बोलने नहीं लगे थे और जब उन्होंने बोलना सीखा तो हर वर्ड को वो दो बार बोलते थे और उन्हें दूसरे बच्चों के साथ खेलने का भी पता ही लगता था और दूसरे बच्चे इसलिए उन्हें बोरिंग ब्रदर कहकर बुलाते थे छोटे थे तो वो केले ही खेला करते थे specially उन्हें मकानिकल ट्वाइस बहुँ ज़्यादा पसंद थे एक बार उन्हें अपने न्यूबोन जो सिस्टर थी उसे कह दिया कि वह बहुँ ज़्यादा सुन्दर है लेकिन इसके वील्स का है पहिये का है एक बार उनके प्रिंसिपल ने उनके फादर से कह दिया कि आइंस्टाइन जीवन में कोई भी प्रोफेशन चूज कर ले लेकिन वो कभी भी सफर नहीं हो सकते इस तरह आइंस्टाइन के बारे में कोई कुछ भी कह देता था जब आइंस्टाइन शिक्स यार्स के थे तो उन्होंने वॉयलेन बजाना शुरू कर दिया क्योंकि उनकी जो मदर चाहती थी कि वे जो आइंस्टाइन वॉयलेन शिक्खें लेकिन उन्होंने सिर्फ इस शो किया तोर पर वॉयलेन बजाना सीखा and he maintaining this skill throughout the life Albert Einstein went to a high school in Munich पर जब वे 15 years के थे तो अब वो मुनिक में ही अपनी family के साथ रहते थे और he scored good marks in almost every subject but वो स्कूल के टाइट डिसीप्लें से टाइट atmosphere से उन्हें बहु ज़्यादा हेट था और वो इसी बात को लेकर टीचर से भी उनका clash हो जाता था जगड़ा हो जाता था और 15 years की एज में उनका स्कूल से में इतना दम खुटने लगा कि उन्होंने स्कूल ही छोड़ दिया इससे पहले कि वो अलबर्ट आइंस्टाइन के पेरेंट्स जो है मिलान चले गए थे और आइंस्टाइन को को उनके रिलेटिव के पास ही छोड़ गए थे और प्रिलॉंग डिसकॉशन काफी लंबे डिसकॉशन के बाद आइंस्टाइन जो है अपनी स्टडी को कंटिनीव करने के लिए वो स्विजलेंड चले गए और स्विजलेंड में जो एंवार्मेंट था व और उन्होंने जब अपनी स्कूलिंग कंप्लीट कर ली तो उन्होंने जीवरिक के इनवस्टी में स्टडी करने का डिसाइड किया और वहां पर वो मिलेवा मारिक एक गर्ल से मिले और ही फैलेंड लव पी एक इंटेलिजेंट कर थी मिलेवा मारिक स्विजलेंड इसले आये थी क्योंकि जीवरिक एक ऐसी इनवस्टी थी जहां पर वुमेंड बहुत कम डिग्रीज लेती थी मिलेवा मारिक एन अलबर्ट आइंस्टाइन रोट मैनी लेटर्स टू इच अदर और कुछ लेटर्स भी मिले हैं जहां पर दे पूट देर अफेक्शन इंटू वर्ड्स एक जगां अलबर्ट आइंस्टाइन कहते हैं कि मैं कितना हैप्य और प्राउड फिल करूंगा जब हम दोनों मिलकर जो है रिलेटिविटी से रिलेटिड अपने काम को सक्सेस्फुली जो है पूरा करेंगे अलबर्ट आइंस्टाइन एक उन्वेस्टी ग्रैजविट हो गए थे बट वो बिरोजगार भी थे उस समय तब उन्होंने एक असिस्टेंट तीचर के रूप में भी काम किया और प्राइविट ट्यूशन भी वो दिया करते थे इन 1902 के लास्ट में ही गोट दा जॉब और उन्हें बनके एक पेटेंट ओफिस में एज टेकनिकल एक्सपर्ट के रूप में उन्हें काम मिल गया यहां पर जो दूसरे लोगों ने जो भी इन्वेंशन की वी होती थी उन्हें वो असिस्स किया करते थे और अपने प्रोजेक्ट को उन्होंने अभी भी सीक्रिट कर रखा वा था और मजाक में अपने काम करने वाले अपने डेक्स की ड्रॉर को वो ब्यूरो अफ थेोरिटिकल फिजिक्स का उन्होंने उसे नाम दे रखा था इन 1905 की केम आट विद थे स्पेशल थेोरी फिजिक्स का उन्होंने फार्मूला दिया और यह फार्मूला था E is equal to mc square here e stand for the energy, m for the mass and c for the speed of the light ओविन वैक्यूम इस फार्मूले के जो according time और distance जो है आपने आप में स्वतंत्र चीज़े नहीं है अगर actually दो पूरी तरह से जो ठीक घड़ी हैं जो watches है बिल्कुल ठीक हैं लेकिन वो उनके according वो जो है फिर भी अपना जो time है वो एक जैसा नहीं दिखाती वो कहते है कि अगर दोनों घड़ियों के एक साथ रख दिया जाए और उनका time fix कर दिया जाए और फिर उन्हें अलग लग जर्नी में ले जाया जाए और जब उन्हें वापिस उस जर्नी से लाया जाए और तब उनका watches को देखा जाए तब भी वो उनमें से एक जो watch होगी वो दूरी उस्ती के comparison ली fast होगी और इसी से उन्हें ये formula निकाला जो mass and energy के relationship को describe करता था वाइल Einstein was solving the most difficult problem in physics तो उनकी life में भी कुछ changes आ रहे थे Albert चाहते थे कि वो अपनी study खतम होते ही मिलेवा मारिक से marriage कर लेंगे पर उनकी mother जो थी इस marriage के against थी क्योंकि मिलेवा मारिक Albert से जो 3 साल बड़ी थी इसलिए Albert की जो mother थी वो मिलेवा मारिक को Albert से ज़्यादा बड़ी समझती थी और वो मिलेवा की intelligence से भी परेशान थी और तब उस समय Einstein ने मिलेवा से marriage करने के लिए मना कर दिया था but finally they got married in January 1903 और उनके दो बेटे भी वे लेकिन few years later उनकी marriage life लडखनाने लगी क्योंकि मिलेवा अपनी intellectual ambition जो उनके थे जो घर परिवार में कहीं खोग ने खोने लगे थे वह एक unhappy housewife इस वज़े से वह बन गई थी और लगातार लड़ाई जगणों के बाद दोनोंने 1919 में divorce ले लिया और आइंस्टाइन ने अपनी cousin Elsa से शादी कर ली इन 1915 में उन्होंने अपनी journal theory of relativity published की जो gravity को interpret करती थी उसकी व्याक्या करती थी उसे explain करती थी और 1919 में solar eclipse हुआ सूरे grand हुआ तब इस बात का भी proof मिल गया और तब उस समय newspaper ने इसे scientific revolution का ना दिया Einstein received the Nobel Prize for physics in 1921 और फिर पुरे वर्ल्ड में उनकी invention को appreciation मिला जब 1933 में Nazis came in power in Germany तो Einstein जर्मनी को छोड़कर अमरीका चले गए और इसके five years के बाद Berlin में जो की जर्मनी में है वहाँ nuclear fusion means विखंडन की discovery हो गई और अब जो है फासिजम से भाग कर जो है कही लोग जो है अमरीका आये थे जैसे कि Einstein भी आये थे अब उन्हें इस बात का डर हो गया था कि Nazis अब atom bomb बना लेंगे और उसका वो use भी कर लेंगे एक कलीक के request करने पर Einstein ने 2nd August 1939 को अमरीका के President Franklin D. Roosevelt को एक letter लिखा जिसमें उन्होंने ये warn किया कि अगर इस तहां को कोई bomb किसी port में किसी बंदरगाह में exploit वा तो पूरा पूरा पोर्ट जो है पूरा बंदरगाह को ये destroy कर देगा और साथ के साथ जितने भी surrounding territories होंगे वो भी destroy हो जाएंगे इस तरह अमरीका ने secretly item bomb develop कर लिया और इसे अगस्ट 1945 में हिरोशिमो और नागासा की जैसी cities में उन्होंने गिरा दिया जब इतना destruction हुआ विनाश हुआ तो आइंस्टाइन को बहुत ज़्यादा बुरा लगा और वो इस वार उन्होंने युनाइट नेशन को पब्लिक की तरफ से एक लेटर लिखा इसमें उन्होंने एक वर्ल्ड गॉर्मेंट बनाने का सजजेशन दिया पर इस अन्लॉकली इस लेटर को कोई भी इंपोर्टिंस नहीं दी गई कोई भी इंपोर्टिंस नहीं मिली और आगे आइंस्टाइन ने फिर पोलिटिक्स में वो इन्वर्ट हो गई आइंस्टाइन डाइड इन नाइंटीन फिफ्टी फाइफ एड दी एज ओफ सेवेंटी सीक्स अन्हीं वस्ट नॉट ओंली ए साइन्टिफिक जेनियस साहित्री भी एक ग्रेट आशावादी एक वर्ल्ड सिटिजन भी थे आज हमने चप्टर अट्रुली बीटिफुल माइंड के थू अलबर्ट एंस्टाइन के बारे में और उनकी थियोरेस के बारे में बढ़ा अपने नेक्स वेडियो में आपसे कुछ न्यू टोपिक्स पे फिर से बात होगे थैंक्यू स्टूडेंट्स